तो hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams। तो सबसे पहले गुड मॉर्निंग गाइस। तो बात करूँ, एक मैच होने वाला है ऑस्ट्रेलिया लीग का, मतलब कि ए लीग। तो दो टीम्स हैं इसमें जो कि डेढ़ घंटे बाद लगभग मैच है, जो कि है वेलिंगटन फियोनिक्स वर्सेस सिडनी। तो इस टीम के बीच लास्ट छः मैचेस का एक रिकॉर्ड है, जिसमें कि गाइस इन दोनों के बीच छः मैचेस हुए थे, जिसमें कि दो मैच जीती थी वेलिंगटन, एक मैच हुआ था ड्रॉ और तीन मैच जीती थी सिडनी। तो अभी अगर आप देखें ये वाले सीज़न में इन दोनों का एक भी मैच नहीं हुआ, एक भी मैच इन दोनों का किसी भी टीम के साथ एक भी मैच नहीं हुआ। तो इसलिए जो इनका वो शो कर रहा है रैंकिंग वो है ज़ीरो ज़ीरो। तो इसलिए कोई बात नहीं, क्योंकि मैच ही नहीं हुआ अभी। तो ये मैच से भी हमें कोई अंदाज़ा नहीं लगने वाला, कम से कम एक टीम के दो से तीन मैच हो जाने चाहिए, वो होंगे। लेकिन मैं पिछले सीज़न का रिकॉर्ड देख रहा था, तो पिछले सीज़न में दोनों टीम्स ठीक थी, लेकिन जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो है SYD, मतलब सिडनी। तो समझ जाना गाइज मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। तो बात करूँ इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी। इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams। तो ग्रुप का नाम ध्यान से देख लो कि बाद में आपको ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे टीम ओपन दूंगा तो टेंशन बिल्कुल मत लो, क्योंकि यहाँ पे ओपन आ जाएगी। तो ये ग्रुप का नेम आप देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं दोस्तों आगे। तो बात करूँ मैं इस मैच की, तो भाई वेलिंगटन फियोनिक्स वर्सेस सिडनी। तो इसमें मैंने जो एक टीम तैयार की है वो मेरी सिंगल साइडेड है, बिकॉज मुझे पूरा भरोसा है कि सिडनी जीतेगी। लेकिन दो दिन से बहुत उल्टा हो रहा है। अब कल का मैच ही ले लो, हमें लग रहा था जीतेगी एवर्टन एवर्टन, लेकिन लास्ट में कौन जीत गया? वेस्ट हैम यूनाइटेड। मतलब भाई मैं सब सोच भी नहीं सकता था। ग्रैंड लीग में जरूर सोच सकते थे, लेकिन स्मॉल लीग में यार कौन क्या कर लेगा। तो बात करेगा इस गोलकीपर की, यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर जिसका नाम है स्टीफन मैरिनोविक। स्टीफन मैरिनोविक के आपको यहाँ पर एक, एक से लेकर दो फायदे मिलते हैं। एक क्या है, अगर बाई चांस वेलिंगटन फियोनिक्स जीत जाती, चलो एक परसेंट मेरी बात उल्टी निकल के अगर फियोनिक्स जीत सकती है तो ये प्लेयर आपको ज़्यादा पॉइंट तो नहीं देगा। लेकिन अगर सिडनी जीतती है तो अगर सिडनी आठ गोल करने की भी कोशिश करेगी, मतलब होते तो किसी मैच में आठ गोल नहीं हो सकते, मैं आपको नॉर्मली बता रहा हूँ, कोशिश होती है ये। तो गोलकीपर अगर उन आठ गोल में से छः गोल्स को भी रोकेगा तो कम से कम इस बंदे के पॉइंट 48 क्रॉस होंगे, मतलब 50 प्लस पॉइंट्स होंगे इस प्लेयर के, वो भी एक सिंगल मैच में। मतलब आप खुद सोच सकते हो कि अब ये क्या करने वाला है, क्योंकि सिडनी भी गोल करने से बाज नहीं आएगी, उनके दो प्लेयर बहुत फुर्तीले हैं, मतलब खतरनाक। बात करूंगा नेक्स्ट प्लेयर्स की, जिस जो कि है डिफेंडर। यहाँ से मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ, प्लीज़ ध्यान से समझना। बी वायरलैंड आपको पता है, बी वायरलैंड का क्या है, इस बंदे का नाम चलता है भाई, मैं आपको सच बताऊंगा, आप कभी भी देख लेना सिडनी की लीग में बी वायरलैंड का नाम चलता है, लेकिन पॉइंट्स का पॉइंट टू पॉइंट देखोगे तो वो ज़्यादा बेस्ट ये रहेगा जो कि है जे किंग। इसके बदले जे किंग लेना है, रिप्लेस कर दो, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि जे किंग एक ज़बरदस्त प्लेयर है। इस बस इस बंदे के डिफेंडर होने के नाते इसके खाते में सबसे ज़्यादा गोल हैं, सबसे ज़्यादा तो नहीं कह सकता, डिफेंडर में सबसे ज़्यादा। आगे से बात करूँ एम जूलो की, तो एम जूलो आज काफ़ी लोगों का कैप्टन रहेगा। क्लीन शीट लग गई तो, तो आप जीत गए, सिंगल साइड से जीत गए अगर आपका कैप्टन है। लेकिन क्लीन शीट ना लगी तो बच गई बहन, क्योंकि मैं तभी कह रहा हूँ इतना बड़ा रिस्क स्मॉल लीग में मत लेना।
वाइस कैप्टन रखो इसको, मेरी बात मानो क्योंकि मैं गलत नहीं समझाता। वाइस कैप्टन रखो। वाइस कैप्टन में क्या रहेगा, अगर क्लीन शीट लगती भी है तो भी आपकी विनिंग ठीक होगी, और अगर क्लीन शीट ना भी लगती तब भी आपका वाइस कैप्टन वेस्ट नहीं होगा, थोड़े बहुत पॉइंट्स आपको दे देगा। तभी मैंने एम जूलो को अपनी टीम में लिया। और ग्रैंड की बात करूँ, अरे आज लोग आर ग्रैंड को भूल गए, मतलब मेरे को नहीं पता देखो किस किसने लिया किसने नहीं लिया, क्योंकि आर ग्रैंड टॉप का डिफेंडर है, टॉप का मतलब आर ग्रैंड ऐसा है। मैंने इस ए, इस बंदे के एक एक मैच में without without goal without assist सत्तर से अस्सी प्रति अस्सी पॉइंट देखे हैं एक मैच में ग्रैंड के, और ये बंदा गोल वगैरह आराम से कर लेता है। आगे से बात करूँ मिडफील्डर की, यहाँ से एक प्लेयर आप देख रहे हैं ऊपर का जिसका नाम है अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर बेमजॉन, जो कि गाइज इस प्लेयर को मैं नहीं ले पाया due to credit issue. Credit issue है तो कोई बात नहीं, क्रेडिट इशू तो आता रहेगा, चलेगा भाई, ये तो चलता रहेगा, इसलिए मैं इस प्लेयर को नहीं ले रहा। कि एक्चुअली क्या है कि ये बंदा खेलेगा left side, left hand side middle fielding, तो इस बंदे का असिस्ट करने का चांस तो है, लेकिन क्रेडिट इशू है, तो you can try in GL also. तो आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, इसका नाम है आर पिस्कोपो। तो आर पिस्कोपो एक नॉर्मल प्लेयर है वेलिंगटन का, अगर कुछ हुआ भी तो यार मेरे को ज़्यादा तो उम्मीद नहीं है, असिस्ट करेगा, ज़्यादा कुछ नहीं। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है एंथनी कैसरेस। एंथनी कैसरेस जो कि एक ऐसा प्लेयर है जो कि गाइज असिस्ट करने में बादशाह है। मैंने इसके खाते में बहुत असिस्ट देखी हैं, और जो इसकी आज पोजीशन है वो इसकी फेवरेट पोजीशन है, मिडल मिडफील्डिंग। और मिडल का क्या रहता है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा पासिस की आदत हो जाती है, मतलब पासिस इनके पास बहुत आएंगी। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, मिलोस निनकोविक। इसके बारे में नहीं जानते तो आपको बता दूँ, अगर आप पहले से फैंटेसी खेल रहे हो आपको पता होगा कि ये बंदा कौन है। एम निनकोविक को मतलब इतने हर बंदे की पहले टीम में रहता था, जब इसके जब ना जब इसके आप पॉइंट्स देखोगे पिछले में तो या फिर इसका इसके गोल्स देखोगे, ये बंदा गोल वगैरह आराम से कर लेता है। और आपको बता दूँ ज़बरदस्त प्लेयर है, सिलेक्शन भी कम है, फ़ायदा उठा लो। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है जे सोतियोरो, जो कि गाइस ये नॉर्मल प्लेयर है वेलिंगटन का, ना अच्छा ना बुरा, मतलब एवरेज। और नीचे से मैंने दो प्लेयर और ढूंढे हैं जीएल के लिए, एक एल ब्रेटन और एक सी निव सी निव हैनफ, जो कि गाइस ये दोनों को आपने जीएल में ट्राई करना है अगर दोनों खेले, क्योंकि आज मेरे अभी ना अभी जो स्क्वाड आया है वो थोड़ा कम है, मतलब ज़्यादा बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं है उसमें, तो क्या पता मेरे भी कई प्लेयर्स ना खेले। और आगे से बात करूँ स्टेट फॉरवर्ड की, ट्यू बोहागेर। मेरे क्रेडिट इशू इसलिए आया क्योंकि मैंने ट्रेंट बोहागेर ले लिया। ट्रेंट बोहागेर अगर नहीं लूँ तो हारता, क्योंकि ट्रेंट बुहागेर के ऊपर आज गेम टिकनी है, क्योंकि सिडनी की सबसे बड़ी ताकत टी बुहागेर है। और यहाँ से टी बुहागेर के लिए मैंने एक बहुत बड़ा प्लेयर छोड़ दिया जिसका नाम है यू डेविला। यू इस मैंने इस प्लेयर को इसलिए छोड़ा क्योंकि यू डेविला क्या है, गोल वगैरह कर तो लेते हैं, लेकिन इस टीम के आगे थोड़ा सा बोल जाएगा। मतलब अगर जहाँ इसने तीन गोल करने थे या दो गोल करने थे वहाँ एक करेगा, गोल करने का चांस है, लेकिन क्रेडिट इशू है। लेकिन टी बुहागेर भी किसी से कम नहीं है, अगर आपको सेव जाना है तो आप जा सकते हो। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जो कि है कोस्टा बैरबोरोसिस। गाइस ये दोनों की जोड़ी मतलब ज़बरदस्त, टी बुहागेर और केर बैरबोरोसिस दोनों प्लेयर आपस में ऐसी जोड़ी बनाते हैं कि एक ना एक गोल इन्होंने करना ही करना है। और दोनों की सिलेक्शन देखो, एक गोल भी हो गया सिंगल साइड से जीत जाओगे। डी बॉल की बात करूँ, डी बॉल क्या है, David Ball is a normal player, मतलब डेविड बॉल के ऊपर एक क्या आपको गेम टिकेगी, क्योंकि वेलिंगटन का डी बॉल फ्रंट साइड खेलेगा, मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो ये भी अगर यू अगर यू डेविला ने कुछ ना किया तो डी बॉल बैठेगा इस। तो आगे से बात करूं कैप्टन वाइस कैप्टन की, अब कैप्टन जो मेरा है वो है टी बोहागिर और वाइस कैप्टन जो मेरा है वो है एम जूलो। तो गाइस ये नहीं मेरी team फाइनल नहीं है, इसमें अगर कोई प्लेयर ना खेला तो लास्ट में आपको चेंज करा दूंगा। तो गाइस मिलता हूँ अगली वीडियो में, आपका दिन शुभ रहे।